लोकसभा चुनाव के बाद देश भर में भारतीय जनता पार्टी बटेंगे तो कटेंगे नारे को प्रचारित कर रही है। योगी आदित्यनाथ इसके पोस्टर बॉय बनाए गए हैं। BJP की इस कवायद को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ भी समर्थन दे चुका है, लेकिन इस स्लोगन का महाराष्ट्र BJP पे के दो कद्दावर नेता विरोध कर रहे हैं। इनमें पहला नाम आता है राज्यसभा सांसद अशोक चौहान का, तो दूसरा नाम विधानसभा परिषद सदस्य पंकजा मुंडे का। दोनों नेता ने इस नारे का सवाल उठाए हैं। चुनावी समय में मुंडे और चौहान के इस रुख की चर्चा हो रही है। Maharashtra के पूर्व सीएम और वर्तमान राज्यसभा सांसद अशोक चौहान ने कहा कि बटेंगे तो कटेंगे नारे का हम समर्थन नहीं करते हैं। इस तरह के नारे इसको लोग समर्थन नहीं करेंगे। चौहान ने आगे कहा कि चुनाव के दौरान नारेबाजी होती है, लेकिन ये नारा लोगों के हित में नहीं है, लोग इसे स्वीकार नहीं करेंगे। व्यक्तिगत तौर पर मैं इस नारे का विरोध करता हूं। एक रैली में BJP के संस्थापक सदस्य रहे गोपीनाथ मुंडे की बेटी पंकजा मुंडे ने इस नारे का विरोध किया। पंकजा मुंडे ने कहा कि Maharashtra में बटेंगे तो कटेंगे नारे का कोई मतलब नहीं है। इस स्लोगन का यहाँ लोग समर्थन नहीं करते हैं। पंकजा मुंडे से पहले एनडीए गठबंधन के अजीत पवार इस स्लोगन का विरोध कर चुके हैं। Maharashtra सरकार में डिप्टी सीएम अजीत पवार ने कहा था कि बटेंगे तो कटेंगे नारा Maharashtra के लिए बिल्कुल नहीं है। Maharashtra की 288 विधानसभा सीटों के लिए 20 नवंबर को मतदान होना है। यहाँ मुख्य मुकाबला BJP गठबंधन और कांग्रेस गठबंधन के बीच है। Maharashtra की सरकार बनाने के लिए 143 विधायकों की जरूरत पड़ती है। तो फिलहाल अब आपको क्या लगता है इस बार Maharashtra में किसकी सरकार बनेगी? कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइएगा और पेज को फॉलो करना, चैनल को Subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।